हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका अपना चैनल Aryan study centre में। आज हम लोग गांव, पंचायत, प्रखंड, अनुमंडल, जिला इसके बारे में समझेंगे, इनका मतलब समझेंगे कि क्या होता है, क्योंकि हम लोग को जीवन में ये रोज़ सुनते हैं लेकिन इसका मतलब हम लोग नहीं समझते हैं, कंफ्यूज रहते हैं। बच्चे तो बच्चे, बड़े लोगों को भी ये समझ में नहीं आता है और वो भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो चलिए आपका इस कन्फ्यूजन को आज हम दूर करते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए इसको समझने के लिए। तो एक एक करके मैं चलिए आपको समझाता हूँ। तो सबसे पहले देखिए गांव, जो सबसे छोटी इकाई होती है वो होती है गांव। कुछ गांवों को मिलाकर पंचायत बनता है। तो यहाँ पर एक राज्य का हमने उदाहरण लिया है बिहार का। तो गांव, बिहार में गांवों की संख्या कितनी है? तो पैंतालीस हज़ार एक सौ तीन। उसी तरह कुछ गांवों को मिलाकर क्या बनता है? पंचायत बनता है। और पंचायत का जो मेन होता है, प्रधान होता है, उसको मुखिया कहते हैं। और बिहार में पंचायतों की संख्या है आठ हज़ार चार सौ इकहत्तर। उसके बाद पंचायत को मिलाकर प्रखंड बनता है और प्रखंड को इंग्लिश में Block कहते हैं। तो बिहार में प्रखंडों की संख्या है पाँच सौ चौंतीस। फिर प्रखंडों को मिलाकर अनुमंडल बनता है और अनुमंडल को इंग्लिश में Subdivision कहते हैं। और बिहार में अनुमंडलों की संख्या है एक सौ एक और जो इसका प्रधान होता है उसको कहते हैं एस डी ओ और जो Block का प्रधान होता है उसको कहते हैं बी डी ओ। फिर कुछ अनुमंडलों को मिलाकर जिला का निर्माण होता है, जिला बनता है। तो जिला को इंग्लिश में District कहते हैं और बिहार में कुल जिलों की संख्या है अड़तीस और जो जिला का प्रधान होता है उसको कहते हैं डीएम। फिर जिला को मिलाकर प्रमंडल बनता है, प्रमंडल जिसको इंग्लिश में Division कहते हैं। और बिहार में Division का कुल संख्या है नौ और इसका जो प्रधान होता है वो होता है कमिश्नर। कमिश्नर। फिर प्रमंडलों को मिलाकर राज्य बनता है और बिहार, भारत में राज्यों की संख्या है अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित राज्य हैं। और जो राज्य का प्रधान होता है उसको हम लोग सीएम, चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री कहते हैं। फिर कुल राज्यों को मिलाकर, कुछ राज्यों को मिलाकर देश बनता है और देश को इंग्लिश में कंट्री कहते हैं और इसका जो प्रधान होता है वो पीएम कहलाता है, प्राइम मिनिस्टर कहलाता है। उसी तरह कुछ देशों को मिलाकर महादेश बनता है और महादेशों की संख्या है सात। अब महादेशों को मिला दिया जाता है तो विश्व का निर्माण होता है, इस दुनिया का निर्माण हुआ है। तो ये रहा इस वीडियो में हम लोगों ने सीखा कि गांव क्या, पंचायत, प्रखंड, अनुमंडल क्या है, ये सब हम लोगों ने देखा, इसका प्रधान कौन होता है और इनकी संख्या क्या है, ये सब कुछ हम लोगों ने इस वीडियो में जाना। तो यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक कमेंट करें, क्योंकि आपका लाइक कमेंट ही हमें मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए।
और <clears throat> अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।